कृपा करहु एहि भांति, सब तजी भजन करहु दिन राति। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। बोलिए श्री सदगुरुदेव भगवान की जय। भगवान परमात्मा भक्त का सब कुछ उसके पास रहने देते हैं, अगर हरण कर लेते हैं तो उसका अभिमान, क्योंकि साधना में सबसे बड़ा अगर अहंकार है दुश्मन, सबसे बड़ा अगर रोड़ा है तो वह है अहंकार, अभिमान। और प्रत्येक साधक को, प्रत्येक भक्त को साधना का, ज्ञान का, सेवा का कुछ न कुछ अहंकार दाब देता है। तो भगवान देखते हैं कि इसके अहंकार को तोड़ दें ताकि फिर से उसकी साधना आगे बढ़ जाए, क्योंकि जहाँ कर्तृत्व अभिमान आ जाता है तो फिर साधना का वहीं से ब्रेकअप हो जाता है, ब्रेक हो जाती है। फिर बार बार दिमाग में वही चीज़ें बनी रहती हैं, हम न होते तो ये न होता, हम न होते तो ये न होता। अपबल तपबल बाहुबल चौथो बल है दाम, सूर किशोर कृपा ते निर्बल के बल राम। इसलिए भगवान जहाँ देखते हैं कि इसको कुछ बल हो गया, घमंड हो गया, किसी भी चीज़ का अभिमान हो गया, तो उसे तोड़ देते हैं। जब अभिमान टूट जाता है तो उसके अंदर दीनता आ जाती है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने विनय पत्रिका में अपनी विनय भावना, श्रद्धा भाव बड़ी सुंदर ढंग से परमात्मा के प्रति अर्पित किया है। तो इसी प्रसंग में एक प्रसंग है कि भगवान के नारायण के वाहन और अस्त्र दोनों लोग को सेवा करते करते अभिमान हो गया। श्री हरि के वाहन हैं गरुण जी और अस्त्र हैं सुदर्शन।
गरुड़ जी को भी घमंड हो गया और सुदर्शन को भी घमंड हो गया कि हम भगवान की बड़ी सेवा करते हैं, हम न होते तो यह न होता, वह न होता, शत्रुओं का नाश न होता। गरुड़ जी को घमंड हो गया कि हम न होते तो भगवान को इतनी तेजी से एक दूसरे स्थान से कौन पहुंचाता, जो कि गरुड़ जी खूब अच्छी तरह से जानते थे कि भगवान सर्वत्र हैं। बिनु पद चलई सुनई बिनु काना, कर बिनु करई करम विधि नाना। भगवान सर्वत्र हैं, हरि व्यापक सर्वत्र समाना, सब पता था उन्हें, लेकिन फिर भी कर्तृत्व अभिमान भक्त को हो ही जाता है। तो भगवान ने देखा कि दोनों की सेवा थोड़ी बाधित हो रही है अभिमान के चलते, मन में संकल्प है। तो भगवान ने कहा कि गरुड़ जी ऐसा करो, एक मेरा भक्त है, बानर रूप में होगा, आ, आकार वैसा ही, और जाओ हिमालय पर्वत पर बैठ के तपस्या कर रहा है, राम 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 जप रहा होगा, लेके आओ बुला के, आज उससे मिलने की हमारी इच्छा कर रही है। गरुड़ जी ने कहा भगवान आप घबराओ मत, मैं यूं गया, यूं पीठ पर बैठाया और यूं लेके आ गया, आपसे मिलवा दूंगा, आप चिंता न करें, आप आराम करें, क्षीर सागर में मैं जा रहा हूँ, लेके आ जा रहा हूँ। गरुड़ जी जब चले गए लाने के लिए तो सुदर्शन को भगवान ने बुलाया, बोले देखो मैं जा रहा हूँ आराम करने, दरवाजे पर ड्यूटी दो, कोई भी अंदर न आने पाए मेरी आज्ञा के बिना। सुदर्शन ने कहा प्रभु आज तक आपने जो आज्ञा दी है मैं उसका उल्लंघन थोड़ी किया हूँ, आप आराम करें, सृष्टि का भार आपके माथे पर है, मैं हूँ, मैं देख लूंगा, कोई आपको डिस्टर्ब नहीं करेगा, आप जाओ। दोनों लोगों की बातों में कहीं न कहीं अभिमान झलक रहा था। आप आराम करो, मैं देख लूंगा। गरुड़ जी ने कहा आप निश्चिंत रहो, मैं लेके आ जा रहा हूं।
पहले जब भगवान इन लोगों को आदेश देते जो आज्ञा प्रभु, जो आज्ञा प्रभु, सिरोधार्य आपकी कृपा से हो रहा है, मैं अभी सेवा करूंगा। लेकिन सेवा करते करते सेवा का भी अभिमान साधक के सिर पर चढ़ जाता है और भगवान का भोजन है तो अहंकार, क्योंकि भगवान हमेशा अपने भक्त का हित चाहते हैं। इसलिए देखते हैं कि अगर यह अहंकार माथे पर इसके चढ़ा रहा तो फिर इसको एक दिन गिरा देगा, इसलिए अहंकार तोड़ देते हैं। फिर से उसकी भावना निर्मल पवित्र दीनहीन हो जाती है और दीनहीन बन के ही भगवान को पाया जा सकता है। गरुण जी गए, हनुमान जी राम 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 की रट लगा रखे थे, एकदम बैखरी में जप रहे थे। बहुत लोग कहते हैं महाराज हनुमान जी की परा की स्थिति थी फिर भी बैखरी में जप रहे थे। भगवान का नाम किसी भी स्थिति में आप जपो, ऐसा नहीं आपकी स्थिति परा पश्यंती मध्यमा की हो गई तो आप बैखरी में नहीं जप सकते। आप किसी भी स्थिति में जाप करो, फल उतना ही है। ये केवल स्टेप बाय स्टेप है, लेकिन जाप का फल तो इतना ही है। आप जप तो रहे हो राम ही, चाहे आप परा से जप रहे हो चाहे बैखरी से जप रहे हो। बहुत लोगों को टेंशन रहता है कि हम जिंदगी भर बैखरिए से जपते रहेंगे, मध्यमा परा पश्यंती में कब जाएंगे, ये उनको टेंशन निकाल दे। किसी भी तरह से जपो, भगवान का नाम जपो, अहंकार का त्याग करके बस। कहें कि तुलसी अपने राम को रीझ भजो चाहे खीज, उल्टे सीधे सब उगे पड़े खेत को बीज। इसलिए हनुमान जी राम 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 जप रहे थे और गरुण जी ने कहा कि अगर आप जप लिए हों तो भगवान की कुछ आज्ञा है, उसको मैं कहता हूँ। तो हनुमान जी ने कहा अरे भगवान की आज्ञा है, बताइए, मैं उन्हीं का तो नाम जप रहा हूँ। बोले भगवान ने आपको बुलाया है, अभी तुरंत आपसे मिलना चाहते हैं तत्क्षण, इसलिए आप मेरी पीठ पर बैठ जाओ, मैं तत्क्षण लेके चलूंगा। हनुमान जी ने कहा कि चलो मैं आ रहा हूँ। गरुण जी को अब बड़ा गुस्सा लगा, बोले आज तक तो हमसे तेज कोई चला ही नहीं, कह रहा है चलो हम आ रहे हैं। गरुण जी ने कहा अरे बैठो ना जल्दी, चलो मैं लेके चलूंगा ना, चलो नहीं आ रहा हूं, हमसे तेज चले जाओगे क्या? अरे हनुमान जी ने कहा अरे भाई जाओ ना, मैं आ रहा हूं। हनुमान जी तो ध्यान धर के जान गए भगवान लीला करना चाह रहे हैं, इसका अभिमान तोड़ना चाह रहे हैं, इसकी पीठ पर मैं क्यों बैठूं। भरत जी भी हनुमान जी को सीख के बाण पर बैठाना चाह रहे थे, हनुमान जी कहा नहीं बस मैं चला जाऊंगा। हनुमान जी कभी किसी का सहारा नहीं लिए, भक्ति का अपने सहारा उन्होंने लिया, राम जी का सहारा लिया, लेकिन अन्य का कोई सहारा नहीं लिया। एक जगह बाबा तुलसीदास जी ने मानस में कहा भी है कि मोर दास कहाई नर आसा, कहूं तो करहूं कहाँ विश्वासा। भगवान कहते हैं मेरा दास हो के किसी का अन्य की आशा कर रहा है तो फिर मुझ पर विश्वास कहाँ किया, वो तो दूसरे का विश्वास किए हुए। फलाने हमको ये कर देंगे, फलाने हमको ये कर देंगे, फलाने तो खुद रो रहे हैं, तुमको क्या कर देंगे। इसलिए जो सबका कर रहा है उससे करवाओ। तो हनुमान जी जानते थे कि भगवान का मैं दास हूं, तो ये लोग क्या करेंगे, इसलिए बोले हनुमान जी जाओ मैं आ रहा हूं। गरुड़ गुस्सा के चल गया, बोले देखते हैं कि आ, आ रहे हैं। जाके भगवान से कहते हैं कि बड़ा हठीला आपका भगत है। इधर हनुमान जी अपना पवन तनय बल पवन समाना, गरुड़ जी रास्ते में ही है कि हनुमान जी आ गए गेट पर। गेट पर आ गए तो सुदर्शन लगा उनसे लड़ने, क्योंकि भगवान की आज्ञा थी ना, कोई अंदर न आने पावे। सुदर्शन टिर टिर इधर से इधर करे। भगवान ने, हनुमान जी ने आंख धर के मूंद के देखा, बोले वो प्रभु इसका भी अहंकार तोड़ना चाह रहे हैं, हमसे ही तुड़वाना चाह रहे हैं, इसलिए सुदर्शन को ऐसे पकड़ा हनुमान जी ने और ऐसे ऐसे सोरा के मुंह में दबा लिया और अंदर चले गए। भगवान मुस्कुरा रहे थे, बैठे हुए थे नारायण। तब तक गरुड़ जी आ गए। गरुड़ जी देखे तो आश्चर्यचकित, अरे बाप रे, हम तो अभी रास्ते में है, ये भगवान से बातें कर रहा है। उनका तो अहंकार वहीं टूट गया। बाप रे, मैं तो सोचा था कि मुझसे ज्यादा तेज चलने वाला कोई नहीं। गरुड़ जी दंडवत किए हनुमान जी को पहले, फिर भगवान को। बोले प्रभु आपने तो मेरा अभिमान तोड़ दिया। भगवान ने कहा अरे हनुमान जी आप आए तो आपको गेट पर कोई रोका वोका तो नहीं? हनुमान जी ने कहा हाँ प्रभु, एगो फिरफिरी नहीं और ऐसे ऐसे घूम रहा था, इधर मुंह में दाब के रखा हूँ। बोले निकाल दो, तो ऐसे पकड़ के निकाल दिए। तो सुदर्शन भी हनुमान जी को दंडवत किया।
भगवान को दंडवत किया, बोले प्रभु मुझको भी अहंकार हो गया था कि मैं भगवान का बहुत कार्य करता हूँ, तमाम शत्रुओं का मैंने नाश किया, आपने मेरा सहज अभिमान तोड़ दिया, अब मैं आपकी सेवा जो होगा करूँगा। आपके बल से ही हम लोग बलवान हैं। जाके बल लवलेस ते जीते चराचर झारी, तासु दूत मैं जाकर हरियाणे प्रिय नारी। जिसके थोड़े से बल से रावण चराचर को जीत लिया था, इसलिए गरुण जी और सुदर्शन कह रहे हैं भगवान आपके ही बल से हम लोग बलवान हैं, हम लोग के पास कोई बल नहीं। वास्तव में किसी भी इंसान के पास कोई बल नहीं। भगवान है तो ये हाथ काम कर रहा है, इससे परमाणु चला रहे हैं लोग, डायनामाइट और बम चला रहे हैं, किसी को मार रहे हैं, किसी की सहायता मदद कर रहे हैं, इन्हीं हाथों से किसी का उपकार कर रहे हैं। भगवान अंदर से निकल गए, ये हाथ नहीं उठता है, काम करना बंद कर देता है। ये भगवान परमात्मा नारायण खुदा गॉड शक्ति प्रशक्ति विज्ञान के लोग कहेंगे भाई शक्ति पावर, जो जिस जैसी जिसकी भावना है, लेकिन है परमात्मा ईश्वर है अंदर तो क्रिएट है, अंदर से बाहर निकल। इसलिए भगवान के बल से ही, भगवान पेड़ में है तो हरा भरा है, निकल गए सूखा हो गया। पानी में भगवान है तो उसका स्वाद है, निकल गए स्वाद खत्म। तो इसलिए सज्जनों, व्यर्थ का अहंकार अपने इस कहानी से आपने क्या सीखा कि जो कुछ भी हो रहा है ये सब कुछ परमात्मा की मर्जी से हो रहा। करते हो तुम कन्हैया मेरा नाम हो रहा है।